Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग जानेंगे Magnets के बारे में। ये चैप्टर है 13, तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आ, क्या कहता है देखिए, we all have observed and played with magnets. Okay, magnets को हम लोग सभी ने देखा है, कभी ना कभी ज़रूर देखा है और उसके साथ कुछ खेल जरूर ही खेले हैं। Magnets are easily able to attract iron nails, iron pins and other iron objects. जितने भी आयरन के ऑब्जेक्ट्स हैं, है ना, वो सब के सब मैग्नेट अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेता है, ये हम लोग जानते हैं। Okay, nowadays we find them attached to a variety of objects that can stick on an iron almirah or a refrigerator door. Okay, they are also attached to cupboard doors that stay shut because the attraction between a magnet and an iron support. क्या आप समझे कि ये जो अपना Magnets है, इसका हम लोग डेली लाइफ में उपयोग कर रहे हैं, अलग-अलग गुड्स में उपयोग कर रहे हैं, जैसे डोर्स में उपयोग कर रहे हैं। कहाँ पे? डोर्स में। अगर उसमें मैग्नेट लगा देंगे तो वो ईजिली अटैच हो जाएगा उसके साथ, है ना। जैसे अलमीरा का जो डोर हो गया, रेफ्रिजरेटर का हो गया, उसमें अगर मैग्नेट रहेगा तो वो ईजिली उसके साथ क्या होगा, अटैच हो जाएगा। ओके, तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थे जहाँ पे Magnets का उपयोग किया जा रहा है। तो अभी हम लोग देख लेते हैं आगे नेक्स्ट पैराग्राफ में क्या कहता है, मैग्नेट कैसे डिस्कवर हुआ, इसके बारे में यहाँ पे एक शॉर्ट स्टोरी है, ये हम लोग जानते हैं। आइए, तो स्टोरी कुछ ये है, अभी देखिए, है ना। Magnetism was discovered quite a long time ago, बहुत दिन पहले डिस्कवर्ड हो गया। There is a story about an elderly shepherd named Magnes. इसका नाम क्या था? मैग्नेस। ओके, गडेरिया, है ना। Who lived in a place called Magnesia. वो जिस प्लेस पे रहता था उस प्लेस का नाम क्या था? मैग्नेशिया, इन नॉर्दर्न ग्रीस। और वो कहाँ पे लोकेटेड है, लोकेशन क्या है? तो northern Greece, about 4000 years ago, है ना, 4000 वर्ष पहले की बात है। अब हुआ क्या वो देखिए, one day while taking his sheep, है ना, जब वो अपने, अ, शिप को लेके जा रहा था around, okay, he found that, uh, the nails of his shoes, okay, उसके शूज में जो नेल्स थे, and the metal tip of his stick, okay, suddenly got firmly stuck to the large black rock on which he was standing. वो जिस बड़े से, है ना, ब्लैक कलर के रॉक पे खड़ा था उसके साथ अटैच हो गया, यानी उसके साथ जुड़ गया। ओके, तो उससे क्या उसको लगा, ही थॉट, उसने सोचा, क्या सोचा, about it and realise that the black rock must have some special attractive property. उसने क्या सोचा कि जो बहुत बड़ा सा ब्लैक रॉक है उसमें कुछ ना कुछ अट्रैक्टिव प्रॉपर्टी है, यानी किसी दूसरे को वो अट्रैक्ट कर लेगा, है ना, ऐसा प्रॉपर्टी, ऐसा उसने सोचा। The black rock was later named magnetite. और ये जो ब्लैक रॉक था उसका बाद में क्या नाम पड़ गया, मैग्नेटाइट। ये बहुत इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। ओके, परहैप्स आफ्टर मैग्नेशिया और मैग्नीज। ओके, ये नाम जो पड़ा मैग्नेटाइट वो शायद इसलिए पड़ा क्योंकि वो मैग्नीशिया नाम के जगह पे पाया गया था। समझ गए। चलिए नेक्स्ट पैराग्राफ को हम लोग देखते हैं क्या कहता है। Ancient Greek and Chinese are said to have discovered an additional property. Okay, जो चाइनीज है वो क्या किए ना, एक एडिशनल प्रॉपर्टी डिस्कवर्ड किए, और वो एडिशनल अतिरिक्त प्रॉपर्टी क्या था उसके बारे में देखिए। कहता है the directional property of magnetite. Magnetite का कौन सा property, directional property. Directional property क्या है इसके बारे में हम जानेंगे। आइए, a thin long piece of magnetite when suspended freely, जब एक लंबे से मैग्नेटाइट को हम लोग सस्पेंड कर देते हैं फ्रीली एक थ्रेड के हेल्प से, है ना, was found to always point in one particular direction only. तो ये किसी एक पार्टिकुलर डायरेक्शन में पॉइंट किया। Okay, this lead to its attractive alternative name, है ना, लोड स्टोन, लीडिंग स्टोन। ओके, इसका नाम क्या पड़ गया वहां पे, lodestone, that is leading stone, यानी कि एक पार्टिकुलर डायरेक्शन को वो शो कर रहा था, यानी पॉइंट कर रहा था जब इसको फ्रीली सस्पेंड कर दिया गया। ओके, और यहाँ से क्या पता चला कि इसमें डायरेक्शनल प्रॉपर्टी भी है। तो देखिए नेक्स्ट पेज में कहता है do you know magnetite, magnetite is found in rock. Okay, magnetite is found in rock strata having iron deposits. Okay, जिसमें आयरन के मात्रा है, है ना, उस जगह पे ये मैग्नेटाइट पाया गया, ऐसा माना जा रहा है। नेक्स्ट पैराग्राफ हम देखेंगे, कहता है we can say that magnets, magnets are materials that can attract iron metal, okay, itself और ऑब्जेक्ट्स मेड अप ऑफ आयरन। देखिए आयरन के जो है ना मटेरियल्स बने हुए हैं उसको अट्रैक्ट कर सकता है कौन, तो मैग्नेट। ओके, तो मैग्नेट वो मटेरियल है जो अपने ही मटेरियल को अट्रैक्ट कर ले या फिर आयरन के बने हुए मैग्नेट मटेरियल को अट्रैक्ट कर लेता है। Magnets can be natural और आर्टिफिशियल। देखिए जो मैग्नेट है वो आर्टिफिशियल भी हो सकता है, नेचुरल भी हो सकता है। The lodestone is a naturally occurring magnet and can be called a natural magnet. ये जो लोडस्टोन है ना, ये क्या है, ये नेचुरल मैग्नेट है। ओके, नेचुरली ऑकरिंग मैग्नेट। तो आपसे क्वेश्चन करेगा कि नेचुरली ऑकरिंग मैग्नेट का नाम क्या है, तो हम लोग क्या लिखेंगे, लोडस्टोन। समझ गए क्या लिखना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
यहाँ पर है natural magnets do not have any definite shape. ये जो नेचुरली ऑकरिंग मैग्नेट होगा ना, उसका कोई डेफिनेट शेप नहीं होगा। And they exert rather small attractive forces on objects made of iron. तो जो आयरन के ऑब्जेक्ट बने हुए हैं उस पर वो कम फोर्स लगा रहा है, लगाता है। कौन? स्मॉल अट्रैक्टिव फोर्स लगाता है। कौन? जो आपका नेचुरल मैग्नेट है वो, ओके, यानी कि लोडस्टोन। ये नेचुरली ऑकरिंग मैग्नेट है तो ये small force of attraction exert करता है। नेक्स्ट पैराग्राफ की हम बात करेंगे। We can now use metals, we can now use metals like iron, nickel, steel, cobalt and alloys of certain metals with iron to make good artificial, that is man made magnets. देखिए मैन मेड Magnets मतलब आर्टिफिशियल मैग्नेट हो रहा है। तो ये जो आर्टिफिशियल मैग्नेट है ये क्या चीज़ से मिलके बना हुआ है, है ना, इसके बारे में हम जानेंगे। तो वो मेटल से मिलके बने हुए होते हैं, यानी मेटल से मिला के उसको बनाया जाता है। और वो कौन-कौन से मेटल हैं, तो वो है iron, nickel, steel, cobalt, okay. और ये आपसे क्वेश्चन किया भी जा सकता है कि जो आर्टिफिशियल मैग्नेट है वो कौन-कौन से मेटल से मिलके बनता है। तो आपको यहाँ पे लिखना होगा आयरन, निकेल, स्टील, कोबाल्ट, ये सब कुछ मेटल्स हैं जिससे मिल करके ये अपना आर्टिफिशियल मैग्नेट बनता है, जिसका क्वालिटी क्या होता है, गुड होता है, अच्छा क्वालिटी होता है, ओके। आगे देखिए, these artificial और man made magnets can be made in various shapes and sizes and can have quite a large strength. देखिए ये जो आर्टिफिशियल मैग्नेट बनेंगे इसका शेप हम कुछ भी दे सकते हैं, है ना, इसका शेप हम अपने अनुसार दे सकते हैं, इसका साइज भी अपने अनुसार हम बना सकते हैं और इसका स्ट्रेंथ भी ज़्यादा होगा, है ना, लार्ज स्ट्रेंथ होगा, ओके। आगे देखेंगे, some of the common shapes of artificial magnets are. तो आर्टिफिशियल Magnets जो हम लोग बनाते हैं उसका शेप क्या-क्या होता है, क्या कॉमन शेप है वो हम लोग जानेंगे। तो पहला हो गया यहाँ पे bar magnet, horse shoe magnet, है ना, magnetic needle, ball ended magnet and circular magnets. तो आपसे ये क्वेश्चन फिर पूछ सकता है कौन कौन शेप का होता है मैग्नेट, तो हम लोग क्या आंसर करेंगे, पहला तो करेंगे बार मैग्नेट, दूसरा करेंगे हॉर्स शू मैग्नेट, तीसरा होगा मैग्नेटिक नीडल और ball end magnet and circular magnet. सभी के पिक्चर्स यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं। ये देखिए अपना पहला जो है ये है बार मैग्नेट, ओके, दूसरा है हॉर्स शू मैग्नेट और ये है मैग्नेटिक नीडल जो कंपास में यूज हो रहा होता है, और ये अपना हो गया बॉल मैग्नेट, है ना, स्फेरिकल है, ओके, और ये है सर्कुलर मैग्नेट। तो सभी का अपना अपना यूजेज है। ये सर्कुलर मैग्नेट जनरली स्पीकर में आपको देखने को मिल जाएगा। ओके, और ये जो अपना है मैग्नेटिक नीडल, ये आपको कहाँ देखने को मिलेगा? कैंपस में देखने को मिल जाएगा। और ये आपका हॉर्स शू मैग्नेट है। ओके, ये भी आपको देखने को मिल जाएगा, इलेक्ट-, इलेक्ट्रिक बेल में देखने को मिलता है। फिर मैग्नेटिक, ये आपका मैग्नेटिक बार है। ओके, ये भी आपका, अ, लेबोरेटरी में देखने को मिलेगा। तो सबका अपना अपना यूजेज है। तो आइए अब हम यहाँ बात करेंगे permanent and temporary magnets. Okay, ये Permanent and temporary magnets क्या होते हैं इसके बारे में हम जानें। तो artificial magnets can be either permanent magnets और टेम्पोररी magnets. Permanent मतलब जो हमेशा के लिए हो गया, और टेम्पोररी magnets मतलब जिसका मैग्नेटिक प्रॉपर्टी कुछ समय के लिए रहेगा, हमेशा के लिए नहीं रहेगा। तो पहले तो हम यहाँ बात करेंगे Permanent magnets की। These are magnets that once made remain as magnets for a long period of time. बहुत लंबे समय तक वो मैग्नेट की तरह बिहेव करता रहेगा। Okay, long period of time तक मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। स्टील हो गया, cobalt steel, alnico and titanol, okay, are some of the materials that are often used for making permanent magnets. देखिए, तो अभी ये भी क्वेश्चन हम लोग से पूछा जा सकता है, आ, कि कौन-कौन से ऐसे मटेरियल हैं जिसका यूज होता है Permanent मैग्नेट बनाने के लिए। तो Permanent मैग्नेट बनाने के लिए जो मटेरियल्स यूज होते हैं उसमें क्या है, स्टील है ना, कोबाल्ट स्टील, अल्निको है ना, टिकेनॉल, ये सब कुछ ऐसे मटेरियल्स हैं जिसका यूज होता है Permanent मैग्नेट बनाने के लिए। ओके, तो चलिए अभी ये Permanent मैग्नेट में वैसा मैग्नेट जिसमें प्रॉपर्टी बहुत लंबे समय तक बना रहेगा और वो किस मटेरियल से बनता है वो भी हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया। अब यहाँ पे देखिए डू यू नो की बात की गई है। ओके, ये क्या है, तो कहता है we now use the magnetic properties of many materials for storing information in devices like the cassette tapes, computer disk. Okay, तो ये जो है मटेरियल इसमें ना मैग्नेटिक प्रॉपर्टी होता है, ये कैसेट टेप्स और ये अपना कंप्यूटर का जो डिस्क है उसमें मैग्नेटिक प्रॉपर्टी होता है और उसका यूज हम लोग क्या किस लिए करते हैं, तो इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए किया जा रहा होता है। तो ये कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज था हम लोगों ने देख लिया। फिर अपना है Temporary magnets. ओके, तो आइए हम Temporary magnets के बारे में जानें।
तो टेम्पोररी Magnets में these are magnets that once made remain as a magnet only for a short interval of time, यानी कि शॉर्ट इंटरवल ऑफ टाइम तक उसमें मैग्नेटिक प्रॉपर्टी बना रहेगा, लंबे समय तक नहीं बना हुआ रहेगा, इसलिए इसका नाम क्या दिया गया है, Temporary magnets। तो electromagnets are a commonly used form of temporary magnets. तो टेम्पोररी मैग्नेट का सबसे बेस्ट एग्जांपल क्या हो गया, ये हो, ये है अपना इलेक्ट्रोमैग्नेट। ओके, तो आप क्या बोलेंगे, आपसे बोला जाए, पूछा जाए कि Temporary Magnets का एग्जांपल दीजिए, तो आप क्या बोलेंगे, आप बोलेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेट्स। ओके, फिर आगे चलिए हम देखेंगे, soft iron and nickel are two of the materials that are often used for making temporary magnets. चलिए ये भी आपको नेम लर्न करना चाहिए, किसका, सॉफ्ट आयरन और निकेल का, क्योंकि इसी का यूज होता है क्या चीज़ बनाने के लिए, टेम्पोररी मैग्नेट बनाने के लिए। ओके, नेक्स्ट हम देखेंगे, an electromagnet is a coil of insulated wire, है ना, wound on a soft iron core. अभी आपको बताया जा रहा है कि ये इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट को कैसे बनाते हैं। तो इलेक्ट्रोमैग्नेट को बनाने के लिए सॉफ्ट आयरन का हम लोग रड ले रहे हैं, ओके, और उस पर क्या कर रहे हैं ना, हम लोग वायर को घुमा दे रहे हैं, यानी ओन्ड कर दे रहे हैं, है ना, लपेट दे रहे हैं। ओके, तो उससे अपना क्या बन जाएगा, वो जो कॉइल बन जाएगा, है ना, और उस कॉइल में हम लोग करंट पास करा देंगे तो अपना क्या होगा, वो मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगेगा। ओके, तो अभी हम उसके बारे में और भी आगे देखेंगे। It behaves like a magnet when electric current flows through this coil. तो वो कॉइल के ऊपर से अगर इलेक्ट्रिक करंट फ्लो करेगा तो वो कैसा बिहेव करेगा, इलेक्ट्रोमैग्नेट की तरह काम करेगा, एक मैग्नेट की तरह काम करेगा, जिसको हम कहेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेट। तो अभी मैं एक रफ स्केच यहाँ बना देता हूँ आपको। मान लीजिए कि ये अपना एक रॉड है, ओके, ये रॉड है, है ना। अब ये जो रॉड है इस पे हम क्या करेंगे ना, वायर को इस पे ऑन करेंगे। तो मान लीजिए कि ये मेरे पास वायर है, ओके, चलिए तो वायर को हम क्या करेंगे, इस पे घुमा देंगे ऐसे, ये देखिए, ओके, ये देखिए मैं वायर को इस पे, है ना, ऑन कर रहा हूँ। तो अभी जो वायर बनेगा ये रॉड है, और रॉड में हम लोग ना वायर को क्या किए, घुमा दिए। अब इसको अगर हम बैटरी से कनेक्ट कर देते हैं तो ये किस तरह से काम करेगा, ये अपना एक मैग्नेट की तरह काम करेगा, जिसको हम लोग क्या कहेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेट कहेंगे। ओके, तो ये कुछ इस तरह का आ, होता है अरेंजमेंट, है ना। मैं एक बताने का प्रयास किया आपको। चलिए आगे हम देखते हैं आगे लाइन में क्या कहा गया है।
When current is switched off, जब करंट यहाँ पे नहीं रहेगा, okay, when the current is switched off it loses its magnetic property almost immediately. जैसे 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 ही आपने करंट को यहाँ से हटा दिया उसी समय ये अपना मैग्नेटिक प्रॉपर्टी को लूज कर देगा। The strength of an electromagnet can be made very high compare to that of permanent magnets. Okay, जो परमानेंट मैग्नेट है उससे कहीं ज़्यादा ही ताकतवर हो सकता है कौन? इलेक्ट्रोमैग्नेट। ओके, कैसे हो सकता है? तो हम उसमें इलेक्ट्रिक करंट को जितने मात्रा में प्रोवाइड करेंगे उस तरह से उसका स्ट्रेंथ बढ़ता जाएगा। Electromagnets are used in mobile cranes. कहाँ पे होता है? मोबाइल क्रेन्स में। फॉर लिफ्टिंग और transferring magnetic materials like craps, uh, scraps of iron and in electric bells, loud speakers, microphones, telephones. तो ये सब कुछ ऐसे, अ, उपकरण हैं, ऐसे डिवाइसेस हैं जिसमें अपना इलेक्ट्रोमैग्नेट यूज होता है। और वो क्या क्या है? इलेक्ट्रिक बेल हो गया, लाउड स्पीकर्स हो गए, है ना, माइक्रोफोन्स हो गए, टेलीफोन्स हो गए, इसमें अपना ना मैं इलेक्ट्रोमैग्नेट का इस्तेमाल होता है। तो ये हम लोग देख रहे हैं। आगे देखिए यहाँ पे पिक्चर हमको दिखाया गया है और इस पिक्चर में हम क्या देख पा रहे हैं ना, इलेक्ट्रोमैग्नेट का यूज हो रहा है किस तरह, किस लिए? तो आयरन के जो, अ, वेस्ट प्रोडक्ट हैं, है ना, उसको लिफ्ट करने के लिए ये क्रेन बना हुआ है। ओके, ये क्रेन है और ये क्रेन किसको लिफ्ट कर रहा है? तो, अ, आयरन के आर्टिकल्स को, वेस्ट प्रोडक्ट को उठाया जा रहा है। यहाँ पे आप देखिए लिखा भी है, mobile crane is use for separating and transferring magnetic materials. तो जो मैग्नेटिक मटेरियल्स है उसका किस लिए यूज हो रहा है? मैग्नेटिक मटेरियल्स को ट्रांसफर करने के लिए या लिफ्ट करने के लिए किसका यूज हो रहा है? तो यहाँ पे हो रहा है इलेक्ट्रोमैग्नेट का यूज। अब नेक्स्ट हमारे पास टॉपिक है वो है magnetic and non magnetic material. Magnetic and non magnetic material. तो मैग्नेटिक मटेरियल्स क्या है और नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स क्या है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। आइए, कहता है we know that iron shows magnetic properties. Any object with iron in it gets attracted attracted by a magnet. जिसमें भी आयरन के कुछ अंश होंगे, आयरन का बना हुआ जो भी आर्टिकल होगा वो मैग्नेट की ओर, है ना, अट्रैक्ट हो जाएगा। Okay, attracted. We call we call materials like iron, steel, cobalt, nickel, which get attracted towards a magnet as magnetic materials. तो जो भी मटेरियल मैग्नेट की ओर अट्रैक्ट होगा उसको हम क्या कहेंगे? मैग्नेटिक मटेरियल कहेंगे। Materials That do not get attracted towards the magnet are called non magnetic material. तो जो अट्रैक्ट नहीं होगा किसकी ओर, मैग्नेट की ओर, वो कैसा मटेरियल कहलाएगा, non magnetic material. Try to think and name some non magnetic materials. चलिए आप सोचिए और बताइए कि कौन-कौन से नॉन मैग्नेटिक मटेरियल्स हैं। एक्टिविटी 1 यहाँ पे हमारे पास है, कहता है let us try to classify a given set of materials या फिर objects into magnetic and non magnetic materials. Let the given collection be iron nails, straw. यहाँ पे दे दिया है ऑब्जेक्ट का नाम, है ना। तो पहला क्या है आपके पास, आयरन नेल्स। तो आयरन नेल्स क्या होगा, मैग्नेटिक मटेरियल होगा, यानी कि अट्रैक्ट होगा या नहीं अट्रैक्ट होगा। ओके, तो जो मटेरियल अट्रैक्ट होगा आप इसको कहाँ रखेंगे, ये लेफ्ट साइड का कॉलम में रखेंगे, और जो अट्रैक्ट नहीं होगा उसको आप कहाँ रखेंगे, राइट साइड का कॉलम में। तो आयरन नेल्स को आप कहाँ लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे। ओके, ये देखिए आयरन नेल्स, ये क्या होगा ना, अट्रैक्ट हो जाएगा। उसी तरह से दूसरा आपके पास क्या है, स्ट्रॉ। तो स्ट्रॉ तो प्लास्टिक का बना हुआ है, ओके, तो वो तो अट्रैक्ट नहीं होगा, तो आप यहाँ पे उसको लिख दीजिए। उसी तरह से आपके पास क्या है, कार्डबोर्ड। कार्डबोर्ड भी अट्रैक्ट नहीं होगा तो इसमें जाएगा। क्वाइंस, क्वाइंस अट्रैक्ट हो जाएंगी तो ये यहाँ पे जाएंगी। ओके, रबर, रबर आपका अट्रैक्ट नहीं होगा, इस कॉलम में लिखना है उसका नाम। समझ में आ रहा है ना क्या करना है? तो बड़े ही आसानी से आप इसको कर सकते हैं इस एक्टिविटी को। अब नीचे देखिए, check your predicted results by using a bar magnet और या हॉर्स शू मैग्नेट। तो आपने जो यहाँ पे अनुमान लगाया कि ये अपना जो सब्सटेंस है ये कौन-कौन से मैग्नेट से अट्रैक्ट होंगे और कौन-कौन से नहीं होंगे, आपने इसको क्लासीफाई किया यहाँ पे टू ग्रुप्स में, है ना। अब इसको आपको चेक करना है, तो कैसे चेक करेंगे, इसके लिए आपके पास होना चाहिए बार मैग्नेट या तो फिर हॉर्स शू मैग्नेट होना चाहिए। कोई भी मैग्नेट हो आपके पास होना चाहिए, आप बड़े आसानी से चेक कर सकते हैं। Prepare a corrected, uh, table based on your actual experimental observation. तो पहला आपका स्पून है, तो बताइए स्पून आपका अट्रैक्ट हो जाएगा, यस हो जाएगा। स्ट्रॉ, स्ट्रॉ तो अट्रैक्ट नहीं होगा। आयरन नेल्स अट्रैक्ट हो जाएंगे। और ये पेपर पिन है, पेपर क्लिप्स है, तो पेपर क्लिप्स आपका अगर प्लास्टिक का बना हुआ है तब तो अट्रैक्ट नहीं होगा, अगर आयरन नेल, अगर ये आयरन का बना हुआ है तब अट्रैक्ट हो जाएगा। ओके, आपको चेक करना पड़ेगा किस तरह का पेपर पिन है आपके पास। अब नेक्स्ट अपना है क्वाइन, तो क्वाइंस जो है ना वो अट्रैक्ट हो जाएंगी। ओके, नेक्स्ट है डू यू नो, है ना, डू यू नो की बात करेंगे। Magnets can be used as control devices to hold, separate and transfer magnetic and non magnetic materials, objects, devices. देखिए magnets का हम यूज कर सकते हैं किस लिए, तो डिवाइस को होल्ड करने के लिए, सेपरेट करने के लिए, ट्रांसफ़र करने के लिए। कौन कौन से डिवाइसेस को, जो मैग्नेटिक मटेरियल जिसमें हो, जो इसमें मैग्नेटिक प्रॉपर्टी हो, है ना, उस तरह के मटेरियल्स को हम एक जगह से दूसरे जगह ले जा सकते हैं, अलग भी कर सकते हैं। तो अभी अपना अगला टॉपिक है स्ट्रेंथ ऑफ अ बार और शू हॉर्स मैग्नेट, है ना। तो इसके बारे में ना हम लोग, आ, नेक्स्ट video lesson में जानेंगे। तो आज के video lesson में बस इतना ही। So I hope this video lesson is helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.